दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि फेसबुक में किसी भी फ्रेंड्स के पोस्ट को अपने फेसबुक प्रोफाइल पर टैग करने से खुद को कैसे रोक सकते हैं। ऐसे आपको फेसबुक टैग्स के बारे में तो पता ही होगा, अगर नहीं भी पता है तो थोड़ा बहुत आपको बता देता हूँ। तो फेसबुक टैग्स का मतलब होता है कि अगर कोई भी आपके फेसबुक फ्रेंड्स उनके प्रोफाइल पर कुछ भी पोस्ट करता है और उस पोस्ट में आपको टैग कर देता है तो उनके पोस्ट आपके फेसबुक प्रोफाइल के टाइमलाइन में दिखने लगता है। और कुछ कुछ फ्रेंड्स के पोस्ट अगर आपको पसंद नहीं आता है या फिर किसी भी कारण से आप नहीं चाहते कि उनके किए हुए पोस्ट आपके टाइमलाइन पर ना दिखे, तो इस सिचुएशन में आप आपके फ्रेंड्स के पोस्ट से टैग करने से खुद को कैसे रोक सकते हैं उसका कंप्लीट प्रोसेस आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे। तो कृपा करके वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो मेरा नाम है मिथुन और आप देख रहे हैं DIGITAL MITHUN। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए DIGITAL MITHUN चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। फेसबुक में किसी भी फ्रेंड्स के पोस्ट से खुद को टैग करने से कैसे रोक सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है। फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपका फेसबुक का जो अकाउंट है उसको लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद राइट साइड पे आपको कोई, आपको अगर आपका एंड्रॉइड डिवाइस है तो अलग-अलग डिवाइस में अलग-अलग जगह पे आपको जो है पोजीशन देखने को मिलेगा मेनू का। तो आपको मेनू के ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। मेनू के ऊपर क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का एक ऑप्शन दिख रहा है, उस पर उसके बाजू में एक एरो दिख रहा है डाउन साइड का, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको इधर सेटिंग्स का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा नीचे जाना है। नीचे आपको इधर देखने को मिल जाएगा प्रोफाइल एंड टैगिंग, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे viewing and sharing, tagging, reviewing. तो आप देख सकते हैं कि इधर टैगिंग के नीचे दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, who can see post that you are tagged in on your profile. तो इसमें आपको बताया जा रहा है कि कौन-कौन देख सकते हैं कि आपको को किसने किसने टैग किया है। तो अगर आपको इस इधर जो भी सिलेक्ट करके रखेंगे वो आप रख सकते हैं, जैसे मैंने करके रखा है एवरीवन। तो आप चाहते हैं कि जो जो लोगों ने आपके, आपको टैग करके रखा है तो आपके प्रोफाइल में उसका पोस्ट शो हो रहा है, तो वो पोस्ट कौन-कौन देख सकते हैं आप इधर से सिलेक्ट करके रख सकते हैं। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको दिखाने जा रहा हूँ कि अगर कोई भी फ्रेंड आपको किसी भी पोस्ट में टैग कर देता है तो उसका जो पोस्ट है आपके प्रोफाइल में कैसे नहीं दिखेगा, उसको कैसे आप रोक सकते हैं। तो चलिए इसके लिए हम इसको बैक करेंगे। तो इसके नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, रिव्यूइंग, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है।
तो इसमें बताया जा रहा है review tags that people add to your post before the tags appear in Facebook. उसके नीचे लिखा है if someone who you are not friends with adds a tag to your post you will still be asked to review it. Remember when you approve a tag the person tagged and their friends may be able to see your post. तो इसमें आपको बताया जा रहा है कि अगर कोई भी आपका दोस्त नहीं है फिर भी अगर आप उनके पोस्ट में आपको टैग कर देता है और आप उसको मतलब रिव्यू आने के बाद आप अगर उसको अप्रूवल दे देते हैं तो वो पोस्ट जो है आपके टाइमलाइन में दिखने लगेगा। उसके बाद लिखा है remember when you approve a tag, यानी कि आप अगर उसके टैग्स को अप्रूव करते हैं the person tagged and the friends may be able to see your post. तो आपका जो पोस्ट है वो उनका जो फ्रेंड्स है बाकी लोग है वो भी देख सकते हैं। तो इसको भी आपको जो है सिंपली ऑन ऑफ करके रखना है, जो भी आप चाहे तो आप इसको जो है ऑन करके भी रख सकते हैं, ऑफ करके भी रख सकते हैं। अभी जो मेन जो पॉइंट है वो नीचे है, review post that you are tagged in before the post appears on your profile. तो इसको अगर आप ऑन करके रखेंगे तो क्या होगा कि कोई भी अगर आपके कोई भी फ्रेंड्स अगर आपको उनके पोस्ट में आपको टैग करता है तो उसके पहले सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन आएगा कि आपको ये जो पोस्ट किया है उसको अलाउ करना है या फिर हाइड करना है। तो आप अगर उसको अलाउ करेंगे तो क्या होगा, उनका जो पोस्ट है आपके टाइमलाइन में दिखने लगेगा, और आप उसको हाइड करेंगे तो क्या होगा, उनका जो पोस्ट है आपको टैग किया है तो उसका जो पोस्ट जो है उनके प्रोफाइल में दिखेगा, लेकिन आपके प्रोफाइल में उसका पोस्ट नहीं दिखेगा क्योंकि आपने उसको हाइड करके रखा है। तो आपको ये जो पोस्ट, ये जो ऑप्शन है इसको आपको ऑन करके रखना है, review post you are tagged in, तो आपको इसको ऑन करके रखना है। तभी क्या होगा कि कोई भी फ्रेंड्स अगर आप उनके प्रोफाइल में कुछ भी पोस्ट करता है और आपको टैग करते हैं तो आपके परमिशन के अलावा वो पोस्ट आपके प्रोफाइल में शो नहीं होगा। तो ये बात का आप ध्यान रखिए कि रिव्यूइंग ऑप्शन में जाने के बाद दो नंबर ऑप्शन को आपको सिंपली ऑन कर देना है। उसके बाद अगर आपको कुछ भी नहीं करना है, जो भी अगर कोई भी पोस्ट में आपको टैग करता है तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप उसको हाइड करेंगे या फिर अप्रूव करेंगे, वो आपके ऊपर है कि किसका पोस्ट आपको प्रोफाइल में शो करना है किसका नहीं। तो आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि किसी भी फ्रेंड्स के पोस्ट से खुद को टैग करने से कैसे रोक सकते हैं। और इस पोस्ट से, इस वीडियो से जुड़े आपके मन में अगर किसी भी प्रकार के सवाल या फिर सुझाव है तो आप नीचे मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और आने वाले समय में और भी नए नए ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिएगा। Thank you.